मैं आज बात करूंगा Nflox tz tablate के बारे में। मैं वीडियो को लंबा न ले जा करके और आपको सिंपल भाषा में बताना चाहता हूं। Nflox tz tablate जो है एक प्रकार का एंटीबायोटिक दवा है, लेकिन इसमें आपको दो तरह के कॉम्बिनेशन मिक्स होते हैं, एक ओफ्लोक्सासिन और दूसरा ऑर्निडाजोल। तो जैसे ही इसमें ऑर्निडाजोल जो मिक्स हो गया, तो ऑर्निडाजोल मिक्स होता है कोई भी एंटीबायोटिक में, तो इसका काम होता है पेट से संबंधित कोई भी समस्या है उसमें चलाया जाता है। जैसे मान लिया जाए बार बार आपको लैट्रिन होने की समस्या हो रही है, बार बार पेचिश हो रही है, तो उस कंडीशन में इस कॉम्बिनेशन का दवा चलाया जाता है। तो अब इस कॉम्बिनेशन का दवा मार्केट में बहुत सारा है, जैसे जेनफ्लॉक्स ओजेड हो गया, एल्सिन ओजेड हो गया, लेकिन मैं Nflox tz के बारे में इसलिए बात कर रहा हूँ कि Nflox tz अधिकतर डॉक्टर लोग विलेज एरिया में जो भी होते हैं इसी को देते हैं और लोग इसे ही जानते हैं, कलर से जानते हैं कि मुझे इस कलर का ही दवाई चाहिए। यदि आप जेनफ्लॉक्स ओजेड दे देते हैं तो उनको लगता है कि कोई मुझे लैट्रिन का दवा ना दे करके दूसरा दवा दे दिया, तो मैं मजबूर होकर के इस दवा के बारे में बता रहा हूँ। यह एक प्रकार का जेनरिक दवा है, जितना इसका MRP है उससे कम रेट में ही मिल जाता है, लेकिन कार्य क्षमता बहुत अच्छा है। जेनरिक रहते हुए भी इसका कार्य में संदेह नहीं करना है, बहुत ही अच्छा दवा है। आप इसके साथ एसीलॉक टैबलेट जरूर लें, क्योंकि जब भी लैट्रिन होता है तो गैस बनने की समस्या बहुत होती है। यदि बार बार पतला दस्त हो रहा है तो आप इसके साथ लेमोफिन ले सकते हैं। कितना डोज लेना है इसके बारे में आप डॉक्टर से सलाह लेके लें। सुबह दोपहर शाम भी बता सकते हैं, वो सुबह शाम भी बता सकते हैं और एक टाइम भी बता सकते हैं। तो डोज के हिसाब की बात करें तो कभी भी आप डॉक्टर के सलाह से ही डोज लें। आप जानते हैं कि इसका सिरप आता है कि नहीं, तो हाँ, इस कॉम्बिनेशन का सिरप भी आता है जो बच्चों में यूज किया जाता है, लेकिन मैं आज बात कर रहा हूँ टैबलेट के बारे में। तो ये टैबलेट बहुत ही अच्छा वर्क करता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। यदि आप हॉस्पिटल जाते हैं तो यदि आपको कोई पेशाब संबंधित समस्या है, पेशाब में इन्फेक्शन हो गया है, तो डॉक्टर इस कॉम्बिनेशन का दवा को लिखते हैं, चाहे वो कोई भी दवा हो। ज़रूरी नहीं है कि Nflox tz ही लिखें, वो जेनफ्लॉक्स ओजेड भी लिख सकते हैं, एल्सिन ओजेड भी लिख सकते हैं। तो डॉक्टर अपने हिसाब से दवा लिखते हैं। तो मैं आज जो भी जानकारी आपको वीडियो में दिया हूँ, यदि आप संतुष्ट हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे इजाज़त दें। नमस्कार।